आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके Instagram Par Story Nahi Lag Raha Hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो अगर आपको स्टोरी लगाने पर ये प्रॉब्लम आ रही है, could not upload try again, या फिर किसी और टाइप की प्रॉब्लम या फिर एरर आ रही है, तो इसे ठीक करने के लिए इंस्टाग्राम से बाहर आइए। उसके बाद अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए और नीचे आकर यहाँ पर आएगा ऐप्स, तो आप ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करके ऊपर आएगा मैनेज ऐप्स, तो आप मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और ये ऑप्शन आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से हो सकता है। तो जिस नाम से आपके फ़ोन में ये ऑप्शन आ रहा है इस पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। उसके बाद नीचे आइए और नीचे आकर यहाँ पर आएगा इंस्टाग्राम, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको मिल जाएगा इंस्टाग्राम। उसके बाद इंस्टाग्राम पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ये वाला पेज आएगा। उसके बाद नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा स्टोरेज या फिर स्टोरेज यूसेज, इस पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद नीचे आएगा क्लियर डेटा, तो नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए। स्टोरेज पे क्लिक करके एक ऑप्शन आएगा क्लियर कैशे। अगर क्लियर कैशे शो नहीं हो रहा है तो नीचे आएगा क्लियर डेटा, इस पे क्लिक करिए और क्लिक करके आएगा क्लियर कैशे, इस पे क्लिक करिए। क्लियर कैशे पे क्लिक करने के बाद अब ओके पे क्लिक करिए और ओके करने के बाद अब बैक आइए। तो यहाँ पर ओनली कैशे क्लियर करना है, डेटा क्लियर नहीं करना है। ये करने से आपका अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो अब उसके बाद बैक आइए। बैक आने के बाद नीचे आइए। नीचे आएगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आएगा वाईफाई मोबाइल डेटा। अगर ये चालू नहीं है यहाँ से तो इसे चालू करिए। उसके बाद ओके करिए।
और अब यहाँ से बाहर आ जाइए। अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए इंस्टाग्राम और टाइप करने के बाद इसे सर्च करिए। उसके बाद चेक करिए अगर यहाँ पे कोई अपडेट आया है तो इंस्टाग्राम को अपडेट करिए। तो जैसे कि हमारे फ़ोन में कोई अपडेट नहीं आया है तो इतनी सेटिंग्स करने के बाद अब यहाँ से बाहर आएंगे। तो अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया होगा तो इसे अपडेट करिए। उसके बाद अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड ऑन करिए। फ़्लाइट मोड ऑन करने के बाद इसे बंद करिए और अब अपने फ़ोन में इंटरनेट चालू करिए। तो जैसे कि हमने वाईफाई कनेक्ट कर लिया है, अब उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए, यानी कि रीस्टार्ट करिए। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद चेक करिए, अब आपका स्टोरी अपलोड होना शुरू हो जाएगा। तो इस वाली स्टोरी को हम डिलीट करेंगे। अब फिर से ट्राई करेंगे अपलोड करके। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर सेंड करेंगे और अब हमारी स्टोरी अपलोड हो चुकी है। तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।